नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में मैं यह बताने जा रहा हूं कि होम्योपैथी में कुछ ऐसी दवाइयां हैं जो कि निम्न शक्ति में एक गुण, उच्च शक्ति में दूसरा गुण रखती हैं। चिकित्सक को ऐसी औषधियों की लिस्ट बना लेनी चाहिए। इस प्रकार की कुछ औषधियों का मैं उल्लेख आज इस वीडियो में कर रहा हूं, तो आइए देखते हैं। पहली दवा है एब्रोटेनम। 30 से 200 शक्ति के बच्चों के सूखा रोग में और 3x में गठिए के दर्द में उपयोगी रहती है। तो अगर सूखा रोग है तो 30 200 में इस्तेमाल कीजिए, अगर गठिए के दर्द में इस्तेमाल करना है तो 3x में यह उपयोगी रहती है। एकोनाइट 200 शक्ति में चेहरे के दर्द में और 1 से 3 शक्ति किसी अंग में रुधिर संचय अर्थात कंजेशन में उपयोगी रहती है। निम्न शक्ति में वात व्याधि अर्थात रूमेटिज्म में भी यह दवा लाभदायक है। आगे की दवा अगेरिकस 30 200 बाएं कंधे के दर्द में उपयोगी है। त्वचा के रोग तथा दिमागी कमजोरी में 3 से 6 शक्ति देना उपयोगी रहता है। याद रखें, स्नायु संस्थान की कमजोरी में अगर मेफाइटिस को निम्न शक्ति में लिया करें ताकि स्नायु संस्थान की कोई भी कमजोरी है वो निम्न शक्ति को ठीक कर देता है अगर मेफाइटिस के निम्न शक्ति का इस्तेमाल करेंगे। आगे बढ़े, एंटीम क्रूड निम्न शक्ति में सिफिलिस रोग में होने वाले हड्डियों के दर्द में उपयोगी है। उच्च शक्ति में बच्चे के पेट की अपच की शिकायत में उपयोगी है। त्वचा पर फोड़े फुंसी हो तो 1 एम लाभप्रद रहता है। ध्यान रखिएगा, अगर त्वचा पर फोड़े फुंसी है तो 1 एम में इस्तेमाल करें। अगर सिफिलिस के कारण हड्डियों तक दर्द पहुंच गया है तो निम्न शक्ति में, और अगर पेट की अपच की समस्या है, जीभ पे व्हाइट लेप सा दिख रहा है बच्चों में या बड़ों में भी, तब आप उच्च शक्ति अर्थात 30 200 में इस्तेमाल कीजिएगा। आगे बढ़े, एंटीम टार्ट 2x में कफ ढीला पड़ जाता है, 3 से 6 देने में कफ को वो कड़ा कर देता है। तो अगर कफ को ढीला करना है 2x में इस्तेमाल कीजिएगा, 3 से 6 निम्न शक्ति में इस्तेमाल कीजिएगा तो कफ कड़ा हो जाएगा। आर्निका मदर टिंचर और निम्न शक्ति देने से यह दवा टॉनिक का काम करती है। उच्च शक्ति चोट लगने पर लाभप्रद है, चोट में 200 या 1 एम सबसे उत्तम रहता है। आर्सेनिक अगर पेट, आंत, गुर्दे आदि के रोग के लक्षणों में देना पड़े तो 6 शक्ति लाभदायक रहती है। त्वचा के रोग में देना पड़े तो 2x, 3x और अगर स्नायविक रोगों के लिए देना पड़े तो उच्च शक्ति में यह दवा लाभप्रद रहता है। मृत्यु के समय अगर रोगी बहुत बेचैन हो तो उच्च शक्ति अंतिम क्षणों की बेचैनी को दूर कर देता है। तो मैंने आर्सेनिक के बारे में बता दिया कि निम्न शक्ति में क्या और उच्च शक्ति में कब दे, 2x 3x में कब दे। आगे बढ़े, ब्रोनिया रूमेटिज्म या अपच संबंधी समस्या में अगर देना पड़े तो निम्न शक्ति दे। खांसी आदि फेफड़ों के रोग में अगर देना पड़े तो 200 आदि उच्च शक्ति देना चाहिए। कार्बोवेज एक या थ्री शक्ति पेट की गड़बड़ी में, उच्च शक्ति जीवनी शक्ति के ह्रास में देना चाहिए। जैसे आर्सेनिक, मैंने बताया आर्सेनिक के बारे में कि जैसे आर्सेनिक उच्च शक्ति मरते समय व्यक्ति की परेशानी को शांत कर देती है, वैसे ही कार्बोवेज की उच्च शक्ति मरते समय व्यक्ति की शक्तिहीनता को दूर कर उसे जीवन दान देती है। आगे देखते हैं कैमोमिला निम्न शक्ति में बिल्कुल लाभ नहीं होता है, 12 से ऊपर की शक्ति में ही कैमोमिला उपयोगी रहती है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर कोई चिकित्सक निम्न शक्ति में दे तो समझ लें वो लाभ नहीं करेगा, हमेशा इसका इस्तेमाल 12 से ऊपर की शक्ति में ही किया करें। चाइना सिक्स एक्स जिगर के रोगों में, टू एक्स थ्री एक्स दस्तों में और 200 या उससे ऊपर तिल्ली के रोगों में उपयोगी रहती है। आगे देखते हैं हीपर सल्फ, अगर फोड़े को फोड़ना हो तो वन एक्स टू एक्स निम्न शक्ति का इस्तेमाल करें और अगर भीतर ही सुखा देना है तो 200 शक्ति का इस्तेमाल कीजिएगा। अगर टीबी के रोगी के फेफड़े ठीक हो गए हैं तो इसे नहीं देना चाहिए क्योंकि वे फिर खुल जाते हैं। लेकेसिस अपेंडिसाइटिस में सिक्स शक्ति प्रति दो घंटे पर देना चाहिए। दूसरे रोग में सिर्फ इसकी उच्च शक्ति का ही इस्तेमाल करना चाहिए। लेकेसिस सबको पता है सांप का विष है, तो सिर्फ अपेंडिसाइटिस में सिक्स शक्ति का इस्तेमाल करें, बाकी अन्य रोगों में हमेशा उच्च शक्ति का इस्तेमाल लेकेसिस का करना चाहिए। आगे देखते हैं लाइकोपोडियम, नपुंसकता में वन एम और पेट आदि अन्य समस्या में थर्टी टू हंड्रेड शक्ति का उपयोग करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं मर्कसॉल, टॉन्सिल की सूजन में निम्न शक्ति देने से जल्दी पस पड़ जाता है, उच्च शक्ति देने से टॉन्सिल सूख जाता है, ध्यान दीजिएगा। नाट्रम्यूर, इसका उच्च शक्ति में ही प्रयोग उचित है क्योंकि निम्न शक्ति में तो हमारे भोजन में रहता ही है। सबको पता है नाट्रम्यूर मीन्स साधारण नमक, तो इसका प्रयोग हमेशा उच्च शक्ति में करना चाहिए, निम्न शक्ति में हर खाने में नमक हम लोग डालते ही हैं। आगे देखते हैं नक्स वोमिका, निम्न शक्ति में कब्ज करता है, उच्च शक्ति में कब्ज को खोलता है। रस्टक्स, निम्न शक्ति का प्रयोग एक्यूट रूमेटिज्म में तथा पक्षाघात में, उच्च शक्ति का प्रयोग पुराने वात रोग में तथा त्वचा के फोड़े फुंसी एवं डायरिया डिसेंट्री में किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, निम्न शक्ति का प्रयोग एक्यूट रूमेटिज्म में और उच्च शक्ति का प्रयोग पुराना अगर रोग पड़ गया है रूमेटिज्म का तो उच्च शक्ति दें, और अगर त्वचा में फोड़े फुंसियां हैं, डायरिया डिसेंट्री हैं तो रस्टक्स की उच्च शक्ति का इस्तेमाल करें। सिपिया निम्न शक्ति में काम नहीं करती है, इसको रिमेंबर रखिएगा। साइलिसिया, हीपर सल्फर और मर्कसॉल की तरह यह भी निम्न शक्ति में पस निकालकर फोड़े को फोड़ता है, उच्च शक्ति में सुखा देता है। तो मैंने कुछ दवाइयों के बारे में यहाँ बताया जो कि निम्न शक्ति में अलग तरह से और उच्च शक्ति में अलग तरह से काम करती है। इन्हें याद कर लेना या नोट करके रख लेना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने यह वीडियो को बनाया है। आशा है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें।
अगर वीडियो देखने के बाद भी समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पर दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पर भी हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। याद रखें, दो दवा लेने के बीच हमेशा 10 से 15 मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी का दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी हैं। धन्यवाद।